शहर में मांस बेचकर तथा स्टेशन परिसर में यात्री बनकर यात्रियों के सामान की चोरी करने वाले दो आरोपियों को आरपीएफ ने गिरफ्तार करने में कामयाबी हासिल की। इस मामले में पुलिस ने आरोपियों से एक लाख तिरपन हजार चार सौ आठ रुपए का मुद्देमाल जब्त किया। मिली जानकारी के अनुसार 9 फरवरी को एक शिकायतकर्ता नाम नाविन्य दिलीप चिमोरकर उम्र 27 ने आरपीएफ ड्यूटी स्टाफ को बताया कि nagpur रेलवे स्टेशन पर प्लेटफॉर्म 8 पर ट्रेन नंबर 22190 दुरंतो एक्सप्रेस के कोच नंबर एस टू में सीट नंबर 24 से उसका एक लैपटॉप बैग कीमत तिरालीस हजार पाँच सौ आठ चोरी हो गया है, जिनको जीआरपी nagpur में एफआईआर दर्ज कराने के लिए सहायता की गई। उनकी शिकायत के अनुसार जीआरपी nagpur ने अज्ञात व्यक्ति के खिलाफ मामला दर्ज किया तथा एक अन्य शिकायत डीएससीआर nagpur के माध्यम से प्राप्त हुई, जिसमें यात्री नाम प्रशांत आनंदराव राखोड़े उम्र 32 ने बताया कि 9 फरवरी को ट्रेन नंबर 12136 nagpur पुणे एक्सप्रेस के कोच नंबर एस वन सीट नंबर 27 पर यात्रा कर रहा था। किसी ने काले कलर की लैपटॉप बैग चोरी करना बताया। चोरी का पता अजनी से निकलने के बाद पता चलना बताया, जिसमें एक लेनोवो लैपटॉप कीमत अस्सी हजार रुपए, नगद 2500, ATM card, credit card, Aadhaar card, voter ID, document file कीमत 3000, कुल कीमत पचासी हजार पाँच सौ रुपए बताया। जीआरपी बडनेर द्वारा अटेंड कर ये मामला दर्ज कर लिया गया। जीआरपी nagpur को ट्रांसफर करना बताया। उक्त चोरियों में शामिल आरोपियों को पकड़ने के लिए निरीक्षक आरपीएफ nagpur आरएल मीना के निर्देशानुसार सीसीटीवी में दोनों ट्रेन के आरोपियों के फुटेज चेक करने पर दोनों घटना में संलिप्त दो साथीदार संदिग्ध दिखाई दिए, जिसके तहत कार्रवाई करते हुए सीसीटीवी के माध्यम से संदिग्ध पर निगरानी रखने के लिए निर्देश देने पर फुटेज के अनुसार 10 फरवरी दोनों संदिग्ध को रिजर्वेशन कार्यालय में पकड़कर आरपीएफ पोस्ट nagpur लाया गया। गिरफ्तार किए गए आरोपियों में जाविर अहमद और मोहम्मद तैयब मोहम्मद हासिम को गिरफ्तार किया गया। पकड़े गए दोनों आरोपियों ने पूछताछ करने पर बताया कि वे दोनों दिल्ली के रहने वाले हैं तथा मोमिनपुरा nagpur में एक लॉज में किराए का कमरा लेकर ठहरे हुए हैं, जो सिटी एरिया में मास्क बेचकर तथा स्टेशन एरिया में यात्री बनकर यात्री सामान की चोरी करते हैं। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा हटवार, BCN news nagpur.